बिस्मिल्ला रुर्मान रुर्हीम असलाम लेकिम लिए स्टूडेंट्स बीएस मैठ थर्ड कैलुकुलेस 3 का हमारा टॉपिक चल रहा है लिमट एंड कंटिनुटी एक्ससाइज 3.1 हम वेक्टर अनलाइसिस कारवन वाली बुक से कर रहे हैं देखते हैं इफ दा वैक्टर फंक्शन एफ उफ टी दिस यह हमें वैक्टर फंक्शन गिवन है और इस इस कंटिनुटी सेटी इस इकोड़ वन फाइंड दा वैल्यू ओफ ए बी सी की वैल्यू हमने फाइंड कर नहीं है स्लूशन में लिमट टी अप्रोच इस टू वान एफ उफ टी इस इकोड़ टू यह एफ उफ टी सारा फंक्शन लिख दिया गया और लिमट भी लग लग अपलाई कर दीगे उसके बाद लिमट टी अप्रोच इस टू टी की जगा वान पूट कर देंगे यह चीजए हमारे पास आजयेगा उसके बाद इनको वान टूबाइंग तो यह को मलटीप्लाइँ्ट तो से मलटीप्लाई कर देंगे और उसके बाद उसमें से सब्ट्रेक्ट कर देंगे हम 1, 1 को सब्ट्रेक्ट कर देंगे यह चीज लिख लिख लिए उसके बाद सब्ट्रेक्ट करेंगे तो A-B is equal to 1 रह जाएगा इसको 4 कहलेंगे, अब 4 minus 2 4 और 2 को minus कर देंगे यानि इसको और इसको हम minus करने लगें इससे next step में यह लिख लिख लिएगे उसको minus करेंगे, A की value 5 आजाएगी put in 4, यह 4 में put कर देंगे तो B की value 4 आजाएगी putting the value of A and B in 3 3 में put कर देंगे और B की value तो C की value मारे पास minus 6 आजाएगी question number 7 देखते है F of T is equal to this find F of T की magnitude find करनी since F of T को वैसे लिख लिख लिए गया है F of T की magnitude find करनी हो इसका formula होता है square root of I के component का square plus J के component का square plus K के component का square उसके बाद इसका square open कर लेंगे उसके बाद इसको simplify कर लेंगे यह तो हमारे पास square complete हो गया जिसके से अंडर root cancel यह आज़ेगा one plus two ten square T आज़ेगा इसकी magnitude इससे next question number 8 देखते है यह question given है यानि F of T b given है और G of T b given है find हमने इनका dot product find करना है और cross product यानि scalar product and vector product find करना है F of T b लिख लिए गया और G of T b पहले इनका dot product ले लेंगे यानि same unit vector का dot product one के इकल होता है different का zero यानि या I dot I one हो जाएगा और ये दोनों आपस में multiply हो जाएगे plus J dot J one हो जाएगे ये दोनों आपस में multiply हो जाएगे K dot K one हो जाएगा और ये दोनों यानिके minus one और T square प्लस T plus one ये दोनों आपस में multiply हो जाएगे इसको simplify कर लेंगे हमारे पास इनका dot product आगया T की power 4 प्लस T square मैनस 2 T minus K one नव इसका cross product find करेंगे वही determinant method से I, J, K लिखेंगे F of T का I component F of T का J component F of T का K component इसी तरह G of T का I component G of T का J component G of T का K component उसके बाद इसका determinant open करेंगे determinant open करने के बाद उसको simplify कर लेंगे ये हमारे पास required result आजएगा उसके बाद question number 11 देखते हैं F of T हमें given है showed at हमने ये थाबत करने है F prime of T dot F double prime of T is equal to 0 here F of T को लिख लिए गया है उसके बाद इसका first derivative लेंगे cos का derivative minus sin T और sin का cos T और इसका 0 हो जाएगा उसके बाद इसका gain derivative लेंगे with respect to T ये चीज़ हमारे पास आजएगी उसके बाद इनका dot product ले लेंगे इससे next step में ये इनका dot product लिख लिए गया है I dot I 1 हो जाएगा minus minus plus हो जाएगे sin T cos T और J और J भी 1 हो जाएगा minus के sin T cos ये cancel हो के 0 हमारा required result लेटा गया ये question 2 दो questions है do yourself question number 12 ये given है इसमें components of F prime of T and F double prime of T at T is equal to 0 and T is equal to pi by 2 पे आपने खुद करने हैं ये practice के तोर पर question number 13 देखते हैं ये भी आपने खुद करने है calculate हमने करने है उसका derivative calculate करने है उसके बाद उस function का उसके derivative से डाउड पोड़क ले लेना है question number 14 देखते हैं if F of T and G of T are continuous at T is equal to T not proved at prove हमने ये करने F of T plus G of T is also continuous ये इनका sum भी continuous होगा at T not is equal to T by definition of continuous function F of T minus F of T not का अबसूरूर लेस थे एपसिलोन a positive number similarly G of T minus G of T not का absolute less than epsilon whenever T minus T not less than delta now F of T plus G of T minus F of T not minus G of T not इसका absolute is equal to अब इनका absolute इसी तरह इनको लिख लेंगे यानि कहने का मकस्द है ये चीज हमारे पास यानिके वैसी आद हैगी यानिके इसको इनके F of T not को इसके साथ लिख लेंगे G of T not को इसके साथ लिए लेंगे उसके पास इसका absolute अलग अलग करेंगे तो greater than equal to का sign आजाएगा और ये हमारे पास epsilon आजाएगा प्लस ये भी epsilon ये by definition हमने absolute की definition लगाई और ये हमारे पास two epsilon आजाएगा Whenever T minus T not less than delta Hence F of T plus G of T is also continuous ये भी continuous होगा इससे next step में question number 16 देखते है if omega, a, b are constant and if F of T is equal to A cos omega T plus B sin omega T show that show हमने एक an F prime of F double prime of T plus omega square F of T is equal to 0 पहले function को लिख लिए गए F of T को उसके पास इसका first derivative लेंगे ये चीज़ आजाएगी मिस cos का derivative तो minus sin omega T आजएगा आगे omega T का omega आने इसी तरह इदर भी हमने derivative ले लिया उसका double derivative लेंगे तो minus A omega आना था और इसका जो omega T का omega आना था वो omega square बन जेगा इदर भी omega square ये चीज़ आजएगा इसमें से minus omega square कामल ले लिए गए ये फुर्दर चीज़ जो है हमारे पास F of T के equal है इसको इदर ले आएंगे हमारा रिज़गार रिजल्ट प्रूफ हो गया वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें फ्रेंड के साथ शेयर करें बेल आइकन प्रेस करें ताके हर आने वाली नई वीडियो आप तक बासा नी पहुंच सके शुक्रिया